हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका MIGHTY Study के एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम कवर करेंगे Co-ordinate Geometry (2 Dimensions) से टॉप 6 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, जो कि UP POLYTECHNIC second semester exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे पहले हम Co-, Coordinate Geometry (2 Dimensions) के फार्मूलाज को डिस्कस कर चुके हैं, उसको अभी तक आपने बात नहीं किया है तो उसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स, इस वीडियो के आई बटन में भी दी गई है। तो आइए शुरू करते हैं। ये क्वेश्चन हम पिछली वीडियो में कवर कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा 2 है, उस वृत्त का समीकरण ज्ञात करो जो एक्स अक्ष को स्पर्श करता है तथा जिसका केंद्र वन कॉमा टू है। यहाँ पर केंद्र h comma k equal to हमें वन कॉमा टू दे रखा है। वृत्त चूंकि वृत्त एक्स अक्ष को स्पर्श करता है तो त्रिज्या ए इक्वल टू केंद्र की एक्स अक्ष से जो दूरी होगी उसके ही बराबर होगी, ए इक्वल टू 2 होगा। चूंकि वृत्त का हमारा समीकरण का फार्मूला होता है एक्स माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square equal to a square. यहाँ पर एच और के की वैल्यू को पुटअप करेंगे तब हमारा वृत्त का समीकरण हमें प्राप्त होगा एक्स माइनस वन का whole square plus y minus two का whole square equal to two का होल स्क्वायर। तो ये समीकरण प्राप्त हुआ हमें एक्स माइनस वन का whole square plus y minus two का whole square equal to four, जो कि हमारा अभी समीकरण होगा। यहाँ पर ये इसको दर्शाया गया है, यहाँ पर ये एक्स एक्सिस है, यहाँ पर एक्स और एक्स डैश है, ये वाई एक्सिस है। यहाँ पर इस जो वृत्त के केंद्र के निर्देशांक हैं वन, वन कॉमा टू है और ये एक्स एक्सिस से इसकी दूरी है वो ही त्रिज्या है यानी कि 2, जो कि ए इक्वल टू 2 हमें प्राप्त हुआ। और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। उस वृत्त का समीकरण ज्ञात कीजिए जिसका केंद्र वन कॉमा फोर है तथा वह बिंदु फाइव कॉमा सेवन से होकर जाता है। यहाँ पर जो वृत्त का केंद्र दे रखा है एच कॉमा के के निर्देशांक वन कॉमा फोर हैं। चूंकि वृत्त बिंदु ए फाइव कॉमा सेवन से होकर जाता है तो वृत्त की त्रिज्या फाइंड आउट करने के लिए a equal to under root five minus one यानी कि x two minus x one plus y two minus y one, ये डिस्टेंस वाले फार्मूले से फाइंड आउट करेंगे तो हमारा ये ए इक्वल टू होगा under root five minus one का whole square plus five seven minus four का होल स्क्वायर। ये निर्देशांक दे रखे हैं, ये यहाँ पर एक्स वन वाई वन है, ये एक्स टू वाई टू है, ये यहाँ पे वैल्यू पुटअप कर दिया। उसके बाद हमें जो ए इक्वल टू प्राप्त हुआ अंडर रूट चार का वर्ग सिक्सटीन और थ्री का वर्ग हमें प्राप्त होगा 9। तो ये हो जाएगा हमारा ए इक्वल टू सोलह नौ पच्चीस, a equal to under root twenty five, तो ए इक्वल टू हमारा 5 आ जाएगा, यानी कि त्रिज्या हमें क्या प्राप्त हो गई 5। चूंकि वृत्त का समीकरण होता है हमारा x minus H का whole square plus y minus k का whole square equal to a square, ये समीकरण होता है। यहाँ पर एच की वैल्यू 1 और के की 4 और ए की 5 वैल्यू पुटअप करेंगे तब हमारा समीकरण हमें प्राप्त होगा एक्स माइनस वन का whole square plus y minus four का whole square equal to twenty five, जो कि हमारा अभीष्ट समीकरण होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। उस वृत्त का समीकरण ग्रा-, ज्ञात करो जो मूल बिंदु से होकर जाता है तथा जिसका केंद्र पी कॉमा क्यू है। यहाँ पर वृत्त का केंद्र h comma k equal to P comma Q दे रखे हैं। चूंकि ये वृत्त है मूल बिंदु जीरो कॉमा जीरो से होकर जाता है तो वृत्त की त्रिज्या फाइंड आउट करेंगे। ए इक्वल टू Under root P minus zero का whole square plus Q minus zero का होल स्क्वायर। चूंकि बिंदुओं एक्स वन वाई वन व एक्स टू वाई टू के बीच की दूरी फाइंड आउट करने का फार्मूला होता है d equal to under root x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर ए इक्वल टू हमें प्राप्त होगा अंडर रूट का P square plus Q square. चूँकि यहाँ पर ये ये किधर गया, ये रहा, ये है पी का होल स्क्वायर हो जाएगा और क्यू का whole square, A equal to under root P का होल स्क्वायर प्लस क्यू का होल स्क्वायर, ये हमें त्रिज्या फाइंड आउट होगी। उसके बाद क्या करेंगे नेक्स्ट स्टेप में, वृत्त का समीकरण होता है हमारा चूंकि x माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square equal to A square. यहाँ पर h और k की वैल्यू को रखेंगे और a की वैल्यू हमें प्राप्त हुई है under root P square plus Q square, तो उसका होल स्क्वायर करेंगे तो हमारा यहाँ पर ये हो जाएगा P square plus Q square. फिर हम इसको a माइनस बी के फार्मूले से दोनों को ओपन करेंगे, फिर हमें क्या फाइंड आउट होगा, यहाँ पर x square plus P square minus two P x आएगा हमारा, plus y square plus Q square minus two y Q आएगा और equal to P square plus Q square होगा। यहाँ पर पी स्क्वायर से हमारा पी स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा और क्यू स्क्वायर से क्यू स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा। चूंकि जो हमारा ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला होता है A square plus B square minus two A B, तो हमारा जो समीकरण प्राप्त होगा हमें x square minus two P x plus y square minus two y Q equal to zero, जो कि हमारा अभी समीकरण होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कि निम्नलिखित वृत्त का केंद्र और त्रिज्या ज्ञात कीजिए। यहाँ पर ये हमें समीकरण दे रखा है वृत्त का x माइनस टू का whole square plus y minus five का whole square equal to forty nine. दी गई समीकरण हमने ये लिख ली और इसकी तुलना इसको नेक्स्ट टाइम में हम लिख सकते हैं फोर्टी नाइन को सेवन का होल स्क्वायर, इसको इक्वेशन नंबर वन नाम दे दिया और इक्वेशन नंबर वन की तुलना वृत्त के समीकरण से x माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square equal to A square से करने पर हमें h इक्वल टू क्या प्राप्त होगा टू और k इक्वल टू माइनस का फाइव प्राप्त होगा और ए इक्वल टू सेवन। तो वृत्त का केंद्र हमारा h कॉमा के हो जाएगा टू कॉमा माइनस फाइव और वृत्त की त्रिज्या ए इक्वल टू हो जाएगा हमारा सेवन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा वृत्त x square plus y square plus two x plus four y minus one equal to zero का केंद्र तथा त्रिज्या बताइए। तो ये समीकरण दे रखा है, इसको इक्वेशन नंबर वन नाम दे देंगे। फिर इसकी तुलना हम समीकरण एक की तुलना करेंगे x square plus y square plus two g x plus two f y plus c equal to zero से, तब हमारा टू जी इक्वल टू हमें टू प्राप्त होगा तो जी इक्वल टू वन प्राप्त होगा, two f equal to four हो जाएगा तो एफ इक्वल टू हमें टू प्राप्त होगा और सी इक्वल टू माइनस का वन। चूँकि वृत्त का केंद्र होता है minus g comma minus f, तो तब हमारा वृत्त का केंद्र क्या हो जाएगा minus one comma minus two, minus one comma minus two हो जाएगा, minus g comma minus f होता है। और वृत्त की त्रिज्या का फार्मूला होता है under root g square plus f square minus c, इससे हम फाइंड आउट करेंगे। यहाँ पर जी की वैल्यू, एफ की वैल्यू और सी की वैल्यू पुटअप कर दी हमने, तो अब हमारा जो वृत्त की त्रिज्या होगी वो अंडर रूट सिक्स यहाँ पर फाइंड आउट हो जाएगी। इस प्रकार से वृत्त का केंद्र minus one comma minus two तथा उसकी त्रिज्या अंडर रूट सिक्स है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और, आज का लास्ट क्वेश्चन है।
निम्नलिखित वृत्त का केंद्र और उसकी त्रिज्या ज्ञात कीजिए। ये समीकरण दे रखा है two x square plus two y square minus six x plus six y minus one equal to zero. इस समीकरण को हम दो से भाग कर देंगे तब हमारा ये प्राप्त होगा x square plus y square minus six upon two x plus six upon two y minus one by two equal to zero. फिर नेक्स्ट स्टेप में क्या हमें प्राप्त होगा, x square plus y square minus three x plus three y minus one by two equal to zero. इसको इक्वेशन नंबर वन नाम दे देंगे और इक्वेशन नंबर वन की तुलना हम x square plus y square plus two g x plus two f y plus c equal to zero से करेंगे तब हमारा two g equal to minus three, तो जी इक्वल टू हमें प्राप्त होगा माइनस थ्री बाई टू और two f equal to three three, तो f equal to three by two हमें प्राप्त होगा और सी इक्वल टू हमें क्या प्राप्त होगा, माइनस का वन बाई टू। तो वृत्त के केंद्र हमारे क्या हो जाएंगे, minus g comma minus f यानी कि three by two comma minus three by two, ठीक है, minus three three by two comma minus three by two, ये वृत्त के केंद्र केंद्र प्राप्त हो गए। और वृत्त की त्रिज्या निकालेंगे under root g square plus f square minus c, यहाँ पर जी और एफ की वैल्यू को पुटअप करेंगे और यहाँ पर सी की वैल्यू को, तब हमारा जो त्रिज्या निकल के आएगी twenty upon four, under root twenty upon four, four से काट देंगे इसको, तब हमारा अंडर रूट फाइव हमें जो त्रिज्या रेडियस प्राप्त हो जाएगी, अंडर रूट फाइव ये हमें प्राप्त हो गई। इस प्रकार से वृत्त का केंद्र हमारा three upon two minus three upon two तथा त्रिज्या हमारी अंडर रूट फाइव हमें फाइंड आउट हो जाएगी। तो I hope ये क्वेश्चन क्लियर हुए होंगे। अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप जुड़ जाइए और वहां पर आप सभी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से इस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने UP polytechnic second semester examination का 2019 पे, पेपर सॉल्यूशन नहीं देखा है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है और चैनल की प्लेलिस्ट से भी आप बात कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।